डॉक्टर पुश्पिंदर वर्मा फैन कलब ने आयरवेदिक अस्पताल लंबलू के लिए एक वीलचेर और एक स्ट्रेचर और वहां के आशा वरकर और MPW वरकर्स को आशा किट मोहिया करवाई है इस मौके पर डॉक्टर पुश्पिंदर वर्मा बतार मुक्यतिती शामिल रहे और उन्होंने पंचायत परधान करतार सिंग चोहान की परशंसा करते हुए कहा कि इस उमर में उनके समाज के प्रती जजबे को देखते हुए लंबलू और आसपास के 15 पंचायतों के लोगों के लिए 24 घंटे स्वास्ते सुविधा उपलब्द करवाने के लिए उनके संघर्श को देखते हुए फैन कलब के सभी सदस्यों ने ये फैसला लिया कि हम भी इस यग में अपनी आहुती डालें और इसी करम को जारी रखते हुए एक चोटी सी कोशिश की गई है जिसके माध्यम से उन्होंने वीलचेर और स्ट्रेचर डोनेट की हैं उन्होंने बताया कि अस्पताल में 24 गेंटे सुविधाय मोहिया हो रही है तो मरीजियों को कोई समस्या ना आए इसके लिए उन्होंने ये भेंट दी है डॉक्टर वर्मा ने कहा कि सभी को बढ़ चड़ कर इस तरह के कारियों में एक दूसरे का सहयोग करना चाहिए क्योंकि ये किसी एक व्यक्ति की विशेश के लिए नहीं बलकि पूरे समाज की लड़ाई है और ये किसी एक व्यक्ति की विशेश विधा के लिए नहीं बलकि पूरे लमलू पंचायता और आसपास की अन्ये 15 पंचायतों के निवासियों के लिए है डॉक्टर पुश्पेंदर वर्मा ने सभी प्रभूद ग्राम वासियों और पंचायद प्रतिनीदियों को आश्वस्त किया कि आगे भी उन से जो बन पाएगा वो इस अस्पताल के लिए किया जाएगा यहांबे आये हैं डॉक्टर पुश्पेंदर वर्मा फैन कलग की तरफ से और हमें जितना काम हंकल जी इस उमर में कर रहे हैं यहांगे परदान ग्राम पंचायद के हमारे अंकल शिरी के आश्वान जितना जवदस ताम कर रहे हैं और जब हमें लगा के कोई चीज जो इतनी जो शोर से कर रहे हैं और सारे क्राववासी जो है इसमें पूरा सेहोग कर रहे हैं तो मैं भी इसी इलाके का हूं तो हम लोगों ने भी सोजा कि हमारे को भी इस यक वें अपनी तरफ से कुछ ने कुछ आहूती जो है वो डालनी चाहिए तो आज हम अपने फैन कलग की सब्सक्राइब करें और हमेशा जो है नागेवल लंगलू बन जायद के साथ बनकी पूरे हमेशा पूरे माचल की जनता के साथ खड़े हैं और हमारा कलब बोशिश कर रहा है इस महामारी में लगातार पुछले सबा साल से हम बोशिश कर रहे हैं के लड़ें और हम लड़ रहे हैं तो एक ही संदेश है कि सतरक रहें साथ दान रहें मास्क जरूर लगाएं दन्यवाद इस मौके पर ग्राम पंचायत के परधान करतार सिंग चोहां ने डॉक्टर पुछपिंदर फैन कलब के सदस्यों का आभार वेक्ट किया और कहा कि ये मानवता की नई मिसाल कायम कर रहे हैं उन्होंने सभी से आवान किया कि सब लोग इसी तरह अगर सामाजिक कारियों में अपनी हिस्सेदारी करेंगे तो वे दिन दूर नहीं जब स्वस्ते भारत का सपना पूरा होगा